मैं यहां पर खाना बनाने के लिए आ गई हूं तो देखे इसमें जूरी में मतलब एक नली हां पैया जुआ जा गई है तो चलिए पहले मेरा बैगण का सícios तो आप लोंग देख सकते हुं इसमें मतलब बत्वयर किस का सग होता है और लिज दाल को बनाई हूं और यहां पर तो दो बेन डाल । यहां परети this तो चलिए मैं अभी चूला पे देखिए कढ़ाय पे तेल दी हूं क्योंकि अभी इसमें सब्जी डालोंगे कढ़ाय में प्यास डाल दी हूं और यह लाल हो जाएगा तो देखिए अभी मैं यहां पर प्यास बूज रही हूं करहाय पे और करहाय पे और मैं फूल गोबी अलो का सब्जी बनाओंगी उसके बड Know तब मैं इसको बनाओंगी तो चलिए मैं प्याज को फ्राइ कर लेती हूं एक पने रुके में आप लोगों को दिखाती हूं लाल हो गया है हलका हलका तो चलिए मैं इसमें फुलकोबी काट के रखी थी फुलकोबी है और आलु है तो मैं अब इसमें फुल को भी डाल दे रही हूँ आलोगी तो मैं दोनों को एक साथ डाल देंगी प्रेम तो देखें मैं सारा डाल दीं इसमें और देखें यहां पर शड़ी पर बन रहा है खाना तो आप लोगों को पता होगा लगड़ी का खाना बहुत ज्यादा प्यास्टी होता है अब जल्दी बन जाता है और तेश भी लगता है तो मैं भी दूसरी यहां पर बना रही हूं तो मेरा यह जो सब्जी है यह वाला लाल हो जाए रहा तो मैं इसमें हल्डी डालेंगी तो पहले मैं इसको पास्में प्रेश्य भग देती हूं मैं इसमें हल्डी एट कर दे रही हूं और नमक मैं अभी नहीं डालूंगी बाद में डालूंगी तो चलिए मैं इसको अच्छा तरह से मिक्स कर देती हूं आफ लोग देख सकते हो मैं इसमें मतलब हलका हलका ब्राण ہو गया था आलू और फुल को भी तो मैं इसमें हल्डी डाली हूं तो च्चलिए मैं इसने ओर थोगा सा हल्डी दे देती हूं तो देखे थे यह हल्दी ने मिक्स कर दी हूँ तो इसको थोगा साथ पाखने देती हूँ नहीं तो देखे वे वाला मटे सूटी है जो मैं सुल को भी आली हूं मटे सूटी भी बेंगी तो मैं अब इसको अच्छा परस्के मेरा जो मसाला था इसमें है जीरा और गोल की है और आदी लसुन का पेस्ट है तो मैं अब इसको फुलकोगी में डाल देती हूं तो आप देख सकते हैं मैं इसमें डाल दी है तो मैं इसको अच्छो तरह से मिला रहे हैं तो आप लोगों को पता होगा थंडा का सीजन चल रहा है तो अभी सब को मतलब फुलकोगी आलो मतलब यह सब बहुत ज्यादा ही बनेता सब के घर से देखिए यहां पर मैं मसाला को थोड़ा सा पकने दूगे और देखिए यहां पर फ्रेंड मैं मतचीमी जो रखी थी तो के मतलब पा लीकों तो यहां पर पानी में रखी हूं फर मैं अभी सावीश में एड़ करूंगी वर्ता भी थोड़ का से मसाला पक जाएगा तब तब मसाला मैं पकने देती हूं आप मतल सूटी में डाल रही हूं और देखिए मेरा मसाला प्क गया है we are अभी से पानी एड तो मैं इसमें और थोड़ा सा पानी एक करूंगी तो देखिए आप लोग अगर बनाते हो आप लोगों को जितना गिरी भी पसंद आप लोग उतना डाल सकते हो तो मैं इसमें और थोड़ा सा मतलब नमक मैं नहीं डाली थी तो देखिए एक चमच है तो मैं इसको भी एक चमच नमक कड़ाए में डालूंगी तो देखिए मैं डाल दी हूँ तो चलिए मैं चला देती हूँ थोड़ा सा पर मेरा सब्जी में वाल आ गया है और आप लोग देख सकते हो और थोड़ा सा उमता पानी सुखे गा ना तो मैं इसको उटार दूंगी उसके बाद यहाँ पर बैगन है तो बैगन का सब्जी भी बनाएंगे मेरा लंच बन गया है तो मैं यहाँ पर खाने के लिए आ गई हूँ तो देख सकते हूँ यहाँ पर फुलकोबी और मटर सिम्यालो का सब्जी बनाई थी मैं गोली हूँ और यहाँ पर साग का दाल है और यह चावल है और बस तो मैं भी खाऊंगे आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगा हूँ तो प्लीस लाइक कर दीजीगा अगर आप मेरे चैन्ज में नहीं हो तो प्लीस मेरे चैन्ज को सब्सक्राइब कर दीजीगा और आज के लिए बस इतना ही फिर नेक्स वीडियो मिलेंगे तब तब के लिए और मैं